पॉलफिश खुद को चिपाने के लिए एक अनभिलीवेबल मेथट का इस्तेमाल करती है पॉलफिश खुद को बचाने के लिए सीक अकमबर की एनस के जरिये उसके वाडी में एंटर करती है सीक अकमबर में एक युनीक रैश्पिरेटरी सिस्टम होता है जिसमें ये अपने मूँ की बजाए अपनी एनस से सांस लेता है सीककंबर की एनस में बट लंग्स होते हैं जब पानी को फिल्टर करके ऑक्सिजन को एक्स्ट्रेक्ट कर लेते हैं जैसे ही सीककंबर सांस लेने के लिए अपनी एनस खोलता है परलफिश जल्दी से इसमें एंटर कर जाती है और मजे से इसके अंदर ही रहती है जब भी परलफिश को बूख लगती है वे शिकार करने के लिए बाहर आती है और फिर शिकार करने के बाद अंदर जली जाती है ज्यादा कर एक सीककंबर के अंदर एक ही परलफिश रहती है पर कई बार 4-5 परल फिश इकटी भी रह सकती है परल फिश के रहने से सीक गंबर को कोई नुकसान नहीं होता